India Speaks Daily को सब्सक्राइब करें, उसके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ यदि आपको इसकी पत्रकारिता पसंद हो। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, आज प्रथम चरण के चुनाव बहुत अच्छी तरीके से चल रहे हैं। 91 सीटों पे मतदान जारी है और मतदान का जो रुझान है, जो जो फ़ोन आ रहे हैं, जो सूचनाएं आ रही हैं, वो बता रहा है कि इस बार 2014 से बड़ी सुनामी मोदी के नाम पर चल रही है। एक बजे तक ही कहीं कहीं अड़तीस परसेंट, कहीं बयालीस परसेंट वोटर वो जो है निकल कर वोट कर चुके हैं। ज़्यादा वोट मतलब आप जानते हैं कि भाजपा को फ़ायदा। हालत यह है कि उत्तर प्रदेश के शामली में गुंडे जो हैं, आप जानते हैं सपाई गुंडे और ये सब गुंडे ज़बरदस्ती घुसने की कोशिश कर रहे थे, बी एस बी एस एफ को फायर करना पड़ा है। वहाँ तेलंगाना में जो हैं लड़ रहे हैं टीडीपी के जो हैं वो सारे गुंडे लगातार कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं और झड़प हो रही है। विपक्ष एकदम हताश व्यवहार कर रहा है, बिल्कुल हताशा में। ये वोट का पैटर्न दिखा रहा है। सपा के यूपी में बता दूं आपको, सपा बसपा का जो महागठबंधन या कांग्रेस के जो वोट सेंटर के आगे जो उनके टेबल्स लगे होते हैं पूरे के पूरे खाली हैं, एक आदमी नहीं दिख रहे हैं। ये स्थिति है इनका। सब जगह जहां भी हो रहा है वो यही रुझान दिख रहा है कि इस बार चौदह में जो लोग हेजिटेशन में थे कि मोदी आएंगे तो क्या करेंगे, वो इस बार खुलकर मोदी को वोट कर रहे हैं। वो लोग जिनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला है। एक मुस्लिम महिला इधर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कह रही थी, मैं तो घर के लिए वोट कर रही हूँ, मुझे घर मिला है। अब घर किसने दिया आप जानते हैं। बड़े पैमाने पर यह भी सूचना आई है कि मुस्लिम महिलाएं वोट करने के लिए निकलना चाहती हैं, लेकिन उसके हस्बैंड रोक रहे हैं। ये विद्रोह की स्थिति पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई क्षेत्रों से आ रही है। लोकतंत्र के लिए ये गुड साइन है। यदि यही पैटर्न पैटर्न शाम छः बजे तक चलता रहा तो आप तय मानिए कि इस बार इक्यानवे सीट में से भाजपा 50 से ऊपर चली जा सकती है। पिछली बार बत्तीस छत्तीस के बीच रही थी, इस बार वो पचास पचपन साठ के आसपास जा सकती है। इस कदर मोदी की लहर नहीं, मोदी की सुनामी चल रही है। और मोदी ने एक बहुत बड़ी बात कही है, प्रधानमंत्री मोदी ने। आज वो बिहार के भागलपुर में एक सभा को संबोधित कर रहे थे और उन्होंने बहुत बड़ी बात कही, जिस आपको जो आज शामली में या फिर तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में सब जगह जो ये झड़प दिख रही है उसका वजह क्या है आपको बता रहा हूँ। मोदी ने कहा है कि जब मोदी दोबारा आएंगे तो उनके करप्शन को पूरी तरह से ख़त्म कर देंगे, उनके परिवारवाद को पूरी तरह से ख़त्म कर देंगे, उनके लूट तंत्र को पूरी तरह से ख़त्म कर देंगे, गरीबी के नाम पर जो इन्होंने लूटा है देश को वो पूरी तरह से ख़त्म कर देंगे। इनके जो कास्ट और रिलीजन बेस्ड वोट बैंक है, ये वोट बैंक जो इन्होंने बनाया है उनको ख़त्म कर देंगे। ये टुकड़े टुकड़े गैंग भागते फिरेंगे।
बिखर जाएंगे। मोदी का यही रवैया आम जनता को पसंद आ रहा है और वो वोट के रूप में निकल रहा है और यही रवैया विपक्ष को हताश कर रहा है कि वो फायरिंग कर रहे हैं। आज के समय नब्बे के दशक में जाना चाहता है विपक्ष, बूथ लूटने की कोशिश कर रहा है। इसलिए मेरी जितनी लोगों से बात हुई है और लगभग हर राज्य में बात हुई है मेरी, यही सब बता रहे हैं कि इस बार तो मोदी की सुनामी है। और सबसे बड़ी बात कि विपक्ष के टेबल पर बैठने के लिए लोग नहीं मिल रहे हैं, पूरा का पूरा टेबल खाली जा रहा है। ये एक रुझान को प्रदर्शित करने के लिए काफ़ी है। दिन के एक बजे तक इतनी प्रचंड गर्मी में कहीं कहीं बयालीस छियालीस परसेंट तक वोट पड़ चुके हैं। मेरठ जैसी जगहों पे अड़तीस परसेंट औसतन वोट पड़ चुका है। शाम छः बजे तक अगर वोट का परसेंटेज सत्तर को छू गया, उससे आगे निकल गया, तो आप तय मानिए मोदी सुनामी में सारे बहने वाले हैं। मैं समय समय पर आपको ये वोट का जो बुलेटिन है, बुलेटिन छोटा छोटा आपको देने आता रहूँगा। धन्यवाद।